दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश। मैं हूं Devesh. दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम आपके लिए छह महत्वपूर्ण खबरों का मजेदार एनालिसिस लेकर आते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल Atmanirbhar Investor को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसी क्रम में हम चर्चा करेंगे कि Rahul Gandhi भाई साहब फाइनली नेता बन गए हैं, आज कैसे चर्चा करेंगे। तो भैया जी रूस के साथ हमारा जो ट्रेड है उसने तो भैया जी बहुत तगड़े रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। तो भैया जी अडानी के बाद हिंडनबर्ग की नई report आ गई है, कौन टारगेट किया जाएगा। रेलवे में हम सभी यात्रा करते हैं भैया जी, गर्मियों में एसी थ्री टियर इकोनॉमी से जुड़ी हुई बहुत अच्छी घटनाक्रम है, हम सभी को ये प्रभावित करने वाला है। साथ में पाकिस्तान ने नए रडार डिप्लॉय किए हैं भारत के खिलाफ, इनको IMF से बेल आउट चाहिए, लेकिन हरकतें देखो आप इनकी। Ukraine को भैया जी बेल आउट मिल गया, मतलब युद्ध लड़ रहा है देश, लेकिन भैया जी IMF से पैसा मिलेगा। Egypt को भैया जी भारत से स्पेशल मदद चाहिए, कौन सी वाली चर्चा करेंगे। हर घटनाक्रम ये एक से बढ़कर एक है, आपको पक्के से मजा आएगा, आनंद के साथ वीडियो देखिएगा। अब दोस्तों साल 2025 तक का टारगेट था कि भारत और रूस के बीच में 30 बिलियन डॉलर का ट्रेड होना चाहिए, लेकिन वो लक्ष्य पूरा हो गया है 2022 में ही। ये है भैया समय बड़ा बलवान, जो चीज 25 में होनी थी वो 22 में ही हो गई है। अब क्या बोल रहे हैं कि 2023 मतलब वर्तमान कैलेंडर ईयर में दोनों देशों के बीच 50 बिलियन डॉलर का ट्रेड होगा, तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन दिल में हमारे कसक है कि इस ट्रेड में केवल पुतिन साहब को प्रॉफिट हो रहा है, हमें नहीं हो रहा है। भारत से रूस एक्सपोर्ट बढ़ेगा तब मजा आएगा, नहीं तो भैया जी ऐसे बेगानी शादी में अब्दुल्ला बनने का हमारा कोई शौक नहीं है। अब दोस्तों कहा जाता है अगर आदमी को नेता बनना हो तो उसे जेल जाना चाहिए। भैया जेल जाए बिना आदमी नेता नहीं बनता, तो यही बात घुस गई है Rahul Gandhi के भेजे में। तो उन्होंने भैया जी जो defamation case चल रहा है गुजरात में, उसमें कह दिया कुछ भी हो जाए मैं माफी नहीं मांगूंगा। और आज देखो सजा हो गई, दो साल की बेल मिल गई, वो बात अलग है, लेकिन बात का बतंगड़ तो बन रहा है। लेकिन दोस्तों बड़ा सवाल ये है कि ये साहब कहते हैं कि साहब डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी, ठीक भैया डेमोक्रेसी लोकतंत्र की रक्षा के लिए ये बंदा लड़ रहा है। तो हमें ये चीज बताओ कि जिन लोगों का सरनेम मोदी है क्या उनको डेमोक्रेटिक राइट्स हैं या नहीं? अगर उनको बुरा लग रहा है कि Rahul Gandhi ने उन्हें चोर कहा, तो भैया जी Rahul Gandhi ने उनसे माफी क्यों नहीं मांगी, क्यों नहीं मांगी बताओ आप? इन लोगों से क्या दुश्मनी है? Rahul Gandhi को मोदी से दिक्कत है, समझ में आता है भैया जी, मोदी का करप्शन है, टारगेट करो आप। लेकिन जिनका सरनेम मोदी है, जो पूरे देश में भर भर के हैं, उनसे अगर आप माफी मांग लेते तो क्या बिगड़ जाता भाई साहब? इनका लोकतंत्र नहीं है क्या? आप हमें जवाब दो।
आपको भैया जी बुढ़ापे में नेता बनना है तो भैया बन जाइए आप। इस तरह से तो भैया जी आप तिल का ताड़ राई का पहाड़ बनाओगे तो भैया जी मखौल ही उड़ेगा, नेता तो आप ना बन पाओगे। अब दोस्तों Egypt में हो गया है डॉलर क्राइसिस, उनको डॉलर नहीं मिल रहा है, देश में डॉलर की डिमांड ज्यादा है, तो वो कह रहे हैं आप India से बात कर लो और जो है जो दोनों देशों के बीच ट्रेड है वो रुपया में लोकल करेंसी में कर लो। तो भैया जी बहुत अच्छी बात है, रुपए का प्रभाव बढ़ना चाहिए और ये सिर्फ इसलिए हो रहा है क्योंकि हमने समय पर अपने यहाँ अपने लेवल पे व्यवस्था कर दी। आरबीआई ने जो है तमाम तरीके के सिस्टम बनाने का प्रयास कर रही है। Egypt को जरूरत है, रुपया मजबूत हो रहा है, क्या दिक्कत है, बढ़िया आगे भाई साहब। अब दोस्तों यही दिन देखना बाकी था भाई साहब। IMF ने, सोचो आप, इतिहास में पहली बार अपनी पॉलिसी चेंज करी है। सोचो पॉलिसी चेंज करी है Ukraine को बेल आउट देने के लिए, और कितना बेल आउट दिया है, पंद्रह दशमलव छह बिलियन डॉलर का। सोचो आप, पाकिस्तान भैया जी माथा पकड़ लिया, एक एक दो दो बिलियन डॉलर के लिए छह छह सात सात महीनों से दो दो सालों से जो है माथा पीट रहे हैं IMF के आगे और पैसा नहीं मिल रहा। और Ukraine को देखो सोलह बिलियन डॉलर मिल गया, और पाकिस्तान जो है देख लो हथियार सप्लाई कर रहे हैं Ukraine को। जरा भैया शर्म खा लो, खा लो शर्म, Ukraine को सोलह बिलियन डॉलर मिल गए, लेकिन तुम फूटी फूटी कौड़ी के लिए तरस रहे हो। बड़ी बात यह है कि IMF ये क्यों कर रहा है, क्योंकि भैया जिसकी लाठी उसकी भैंस होती है दुनिया में। पश्चिमी देशों ने Ukraine का मदद करने का निर्णय लिया है तो IMF भी भैया लाइन में लग गया, IMF भी पैसा देने लगा। क्या बोल रहे हैं, Ukraine की इकोनॉमी को हम मदद पहुंचाएंगे, Ukraine को डूबने नहीं देंगे। अरे भैया जी इस पैसे का इस्तेमाल युद्ध में किया जाएगा और क्या होगा इसका भाई साहब, डायरेक्टली अथवा इनडायरेक्टली लगना युद्ध में ही है। तो IMF का ये जो कदम है वो युद्ध को रोकने में सहायक नहीं है, शांति प्रिय कदम नहीं है ये, ये भैया भड़काने वाले काम कर रहे हो आप। अब दोस्तों पाकिस्तान ये जो देश है ना भैया जी, कैसा पाखंडी देश है। IMF से भैया जी इनको बेल आउट चाहिए, और बेल आउट से करेंगे क्या, देख लो ये रडार खरीदेंगे, लॉकहीड मार्टिन का अत्याधुनिक रडार है। ये जो छोर कैंट एरिया है वहां नया डिप्लॉय किया है ये वाला रडार, और यहाँ बार्डन में भी किया हुआ है। क्यों किया है भैया, क्योंकि भारत ने डीसा में नया एयरबेस बनाया है। तो आप देखिए ये देश अपनी सुरक्षा की व्यवस्था ऑलरेडी कर रहा है, मतलब भले ही फीक में पैसा मिलता रहे लेकिन हथियारों की तैयारियों में कोई कमी नहीं आने देंगे। ये साफ हो रहा है भाई साहब। ये अत्याधुनिक रडार लॉकहीड मार्टिन ने फ्री में तो दिया नहीं होगा, पैसा मिला है भैया तभी जो है ये किया है। तो इससे सिद्ध होता है कि भैया जी इनसे दोस्ती ना हो सके है, ना हो सके है, ये भारत से लड़ने की व्यवस्था दिन रात करते रहते हैं भैया जी। ये मरने मिटने को तैयार हैं, सिर्फ इसलिए ताकि ये भारत को मार सकें, जिंदा ही हैं इसलिए ताकि भारत मर सके।
इसी बीच भैया जी अडानी के बाद हिंडनबर्ग का कहना है अब दूसरे ग्रुप का नंबर है, हम जल्दी ही report डालने वाले हैं। तो भैया जी हमारी मीडिया में तो भैया जी लोगों के मुंह खुशी से उछल पड़े हैं। भैया जी कह रहे यार अब किसका नंबर है, टाटा का है, अंबानी का है, आदित्य बिरला का है, किसका है? तो हमने तो यही कहा भैया जी ये रिसर्च विसर्च तो कुछ करते नहीं है, पुरानी दारू को नई बोतल में परोसने का इनको शौक है। और रही बात मीडिया की, तो हम तो अपने स्टूडेंट से कहते हैं कि आपको एक्सपर्ट बनना है आप बन जाओगे, बस अखबारों को पैसा खिलाओ, पैसा खिलाओ, आप जो है शाहरुख खान से बड़े हीरो बन जाओगे इस देश के। बस आप जो है पीआर एजेंसी हायर कर लो, अखबारों के मुंह में पैसा ठूंस दो, मोदी से ज्यादा चर्चा आपके नाम की होगी। वही कंसेप्ट समझ में आ गया है इन साहब को कि भैया हमारी मीडिया कैसी है, शॉर्ट पोजीशन खड़ी करो और मीडिया को पैसा खिलाओ। रही बात हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो जरा ध्यान से सुनिए, ये जो नया एपिसोड है जो बता के आ रहा है तो इसमें उतनी भयंकर गिरावट आएगी इसकी संभावना थोड़ी सी कम है, लेकिन आप पेपर ट्रेड कर सकते हो पूरे शॉर्टिंग एपिसोड का और समझ सकते हो कि भैया जी किस प्रकार से इनकी शॉर्टिंग चलती है। चार्ट एनालिसिस करके आप आगे बढ़ सकते हो। पेपर Trading की बोल रहे हैं हम, खरीदने बेचने की राय टिप अथवा रिकमेंडेशन नहीं दे रहे। आप पेपर Trading करके सीखिए कि अगर इस तरह का घटनाक्रम जो बता के हो रहा है उसको आप क्या पकड़ पा रहे हैं पेपर Trading में अथवा नहीं। आपके पास आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी है, उस स्ट्रेटजी के अनुसार आप पेपर पे हेज बिल्ड कीजिए और देखिए आपका पैसा बन रहा है अथवा नहीं। कहा जाता है दोस्तों हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, ट्राई कर लीजिए भाई साहब, करके सीखिए। इसी बीच भैया जी ये रेलवे, ये इनका मैं समझ में नहीं आता क्या दिक्कत है मतलब इनको। पिछले साल इन्होंने लॉन्च करी थी एसी थ्री टियर इकोनॉमी और भैया उसको सस्ती थी आठ परसेंट तो सस्ती थी लगभग एसी थ्री टियर नॉर्मल वाली से। क्यों सस्ती थी भैया? जिसमें कपड़े नहीं मिलते थे। फिर उन्होंने कहा हम कपड़े भी देंगे, अब महंगा हो गया तो इसके पैसे बढ़ा दिए, खत्म कर दी थी इस क्लास को। अब जो है फिर बोल रहे हैं कि यार ये तो क्लास अच्छी है, हम तो इसको जो है फिर चालू कर रहे हैं, इसका जो है पैसा भी कम है। जनता जिन्होंने एसी थ्री टियर इकोनॉमी को बुक कराया है उनको भैया रिफंड भी मिल जाएगा। तो जनता के लिए कदम अच्छा है भैया जी, आप सस्ती एसी की यात्रा उपलब्ध करा रहे हो, वो भी गर्मियों में, तो भैया जी और क्या चाहिए हम सभी को। अब दोस्तों नॉर्मली जो शेयर मार्केट में ऑप्शन Trading होती है उसमें लोगों को ये चीज मालूम है सबको कि जो सेल करते हो आप ऑप्शन तो आपके क्या होता है, जीतने की संभावना बहुत अधिक होती है। बट दिक्कत क्या होती है कि लॉस अनलिमिटेड हो सकता है, कितना भी लॉस लग सकता है। तो यही डर रहता है ऑप्शन सेलिंग में। लेकिन कुछ आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी ऐसी होती है जिसके माध्यम से जीतने की संभावना भी अधिक होती है और लॉस भी लिमिटेड हो जाता है। कब लिमिटेड होता है? सौदा खड़ा करते समय ही लिमिटेड लॉस की गारंटी हो जाती है। तो वो जो आचार्य चाणक्य की कॉम्प्लेक्स हेजिंग स्ट्रेटजीज है वही हम कवर करेंगे अपने कोर्स आत्मनिर्भर एडवांस्ड ऑप्शन कोर्स के माध्यम से। आप में से जो हमारे स्टूडेंट्स हैं जो खास तौर पे ऑप्शन कोर्स लिया हुआ है जिन्होंने, वो Atmanirbhar advanced option course ज्वाइन करने के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके उसे ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।